कि बाजार कमजोर है, फिर भी जो कंस्ट्रक्शन वाला स्पेस है ना, वहां पर आपको कुछ कुछ अच्छी बाइंग दिखेगी। NBCC को लेकर आएंगे क्योंकि NBCC में बढ़िया तेजी पर शुरुआत हुई है, करीब 6-7% ऊपर ये शेयर कारोबार कर रहा है। और पिछले अगर आप महीने भर में देखेंगे तो ये शेयर पंद्रह बीस परसेंट के आसपास ये चल चुका है, सत्तर रुपए के आसपास का भाव हो गया है। आ, कुछ NBCC के चार्ट्स क्या कह रहे हैं, क्या ये मूव जो बनी है शेयर में ये बनी रहेगी और आज के लिए आप क्या सलाह देंगे? छह परसेंट बहुत है या फिर अभी और मिलेगा?
हाँ, नहीं अभिषेक, देखिए मेरे हिसाब से यहाँ पे और अपसाइड जो है बिल्कुल आपको देखने मिल सकता है। There is every possibility कि ये Stock 75 के जो levels हैं इनके पास भी जा सकता है। एक हल्का सा you know consolidation कह लीजिए या प्रॉफिट बुकिंग का दौर कह लीजिए, जब Stock ने you know पहली बार करीब 63, 64 के लेवल्स टच किए थे, वहां से एक डिप भी आया था 70, you know 57 के आसपास और फिर Stock rebound कर रहा है। सो एक हल्का सा करेक्शन और एक you know step down के बाद जो Stock अपमूव दिखा रहा है, एक बहुत हेल्दी साइन है। वॉल्यूम्स में भी नियर टर्म में अपटिक है। एक छोटा सा कंसर्न मेरे लिए बस ये है कि वीकली चार्ट्स पे अगर मैं देखूं तो ये बहुत ही ओवरसोल्ड टेरिटरी में चला गया है, तो हो सकता है कि यहाँ से अगर आप Fresh Entry ले रहे हो तो क्वांटिटी अपनी कम रखें, बट जिस तरीके का ओवरऑल सेटअप और एक डिप के बाद हमने बाइंग देखी है, यहाँ पे बाय बिल्कुल बनता है। जैसा मैंने बताया 75 आप अपना पोजिशनल Target लेके चलें। जो स्टॉप लॉस होगा आपका वो आएगा करीब 63 के आसपास, तो एग्जिस्टिंग पोजीशन हो तो इसको आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करके होल्ड कर सकते हैं, या फ्रेश पोजीशन चाहें तब भी इसमें आप you know अभी भी एंट्री कर सकते हैं।
है तो भी बने रहे, तिरसठ का स्टॉप लॉस, नया लेना है तो भी ले सकते हैं। बढ़िया शेयर ये NBCC, और ये चूंकि इलेक्शन ईयर है तो शायद आपको चलता हुआ दिखेगा आगे भी। एक और शेयर प्रशांत आपसे व्यू जानना चाहेंगे इस पर, Nucleus Software का। कल भी सर्किट लगा था शेयर में दस परसेंट का, आज भी ये सर्किट पर है, तो आज तो अभी फिलहाल तो अभी कोई ट्रेड नहीं कर पाएंगे, लेकिन मान लीजिए इनके पास हो, क्योंकि पिछले चार सत्र में करीब करीब तीस पैंतीस परसेंट ये शेयर चल चुका है। अगर हम इसका पुराना रिकॉर्ड भी देखें ना तो मल्टी बैगर रहा है, नतीजे लगातार अच्छे दिए हैं, डिविडेंड का भी रिकॉर्ड इसका बढ़िया है। तो क्या करें Nucleus Software में, किसी के पास हो तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके बने रहे या फिर निकलने की सोचे से अब
ट्रेल करना चाहिए। 1390 ये आपका अभी स्टॉप लॉस होना चाहिए और आप बने रहिए। इस तरह के स्टॉक्स जब मिलते हैं तो जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, बट लॉजिकल भी रहना चाहिए, क्योंकि जहां अपर सर्किट लग सकता है वहां लोअर भी लग सकता है। पैटर्न बहुत स्ट्रांग है आज अगर देखें तो, बट काफी ओवर स्ट्रेस्ड है, तो ट्रेल डेफिनेटली करना होगा और पोजीशन अगर हो तो तीस पैंतीस टक्का आपको बुक करना एक बेहतर राय होगा।
ठीक है, ऑल राइट। uh, कुछ सीमेंट काउंटर्स भी आप देखें तो वहां पर मूव दिख रही है। इनफैक्ट अंबुजा सीमेंट को आप देखें और अच्छे अच्छे खासे रेंज में कंसोलिडेशन के बाद अब थोड़ी सी मूव इसमें देखें कितनी सस्टेन करेगी। बिरला सॉफ्ट में मूव है आपको। अंबुजा सीमेंट में क्या एक ये, ये मूव सस्टेन करेंगे रत्नेश, आप लेंगे ट्रेड इसमें?
हाँ, अंबुजा सीमेंट में देखेंगे तो अभी काफी लंबा कंसोलिडेशन चल रहा है। की एवरेजेस के पास में अपने ट्रेड करना बाकी है। हालांकि अभी किसी भी तरह का एक इसका पॉजिटिव स्ट्रक्चर नहीं बना है। टेक्निकल बाउंस के लिए अगर एक ट्रेड, छोटा सा ट्रेड लिया जा सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि जो बाउंस आएगा फोर फोर टू, चार सौ बयालीस तक आ सकता है, इससे ऊपर मुझे नहीं दिखता। तो जरूर इंटरडे के हिसाब से लिहाज से टेक्निकल बाउंस के लिहाज से जरूर एक ट्रेड ले सकते हैं। और स्टॉप लॉस यहाँ पे हम लगाएंगे, बहुत पास का स्टॉप लॉस बनेगा जो कि बनेगा फोर थर्टी टू का।
सीमेंट के कुछ काउंटर्स और भी ऊपर आए, ये आपने ठीक कहा क्योंकि एक बड़ी लंबी कंसोलिडेशन के बाद थोड़ी मूव दिखी है, देखना होगा कितनी सस्टेन करती है, लेकिन बिरला सॉफ्ट, इंडिया सीमेंट्स, यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत मूव दिखनी शुरू हुई है।